भी रासायनिक किसान हैं और प्राकृतिक खेती करने के बारे में सोच रहे हैं, बट इस उलझन में है कि प्राकृतिक खेती आखिरकार शुरू कहाँ से करनी है, तो आपकी सारी उलझनें दूर करने के लिए मैं आ चुकी हूँ। तो आपको सिर्फ क्या करना है, इन फाइव स्टेप्स को फॉलो करना है और जैसे बताया गया है बिल्कुल वैसे करना है। अगर आप इनको फॉलो करते हो तो आपकी पैदावार इतनी बढ़िया होगी जितनी कि कभी केमिकल से भी नहीं हुई होगी, और वो भी बिल्कुल जीरो बजट में। तो देखो पूरा वीडियो, लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कर देना मेरी हिम्मत को और बढ़ाने के लिए।
आज मैं एक बहुत ही इंटरेस्टिंग और बेनिफिशियरी टॉपिक लेकर आई हूँ, जो कि टॉपिक है कि हम अगर प्राकृतिक खेती शुरू करें तो करनी कहाँ से है और किस तरह से अगर प्राकृतिक खेती शुरू करनी है तो खेत को पहले किस तरह से पूरा तैयार करना होता है, उसमें किन किन घटकों का प्रयोग करना होता है। क्योंकि जब हम रासायनिक खेती करते हैं तब हम नॉर्मली क्या करते हैं, खेत में हल चलाते हैं और जो बीज होता है जैसा हमने लेकर आए होते हैं वैसे ही हम सीधा खेतों में डाल देते हैं, ना उसमें किसी घटक का प्रयोग करते हैं ना कुछ करते हैं, सिंपली उसे वैसे ही लगा देते हैं। फिर थोड़े दिनों बाद फसल निकलती है, वो भी रोगग्रस्त फसल निकलती है और फिर क्या होता है काफ़ी सारे रोग लग जाते हैं और हमें काफ़ी ज़्यादा नुकसान हो जाता है। बट प्राकृतिक खेती में ऐसा कुछ नहीं होता। आपने सबसे पहले क्या करना होता है, खेत को अच्छे से तैयार करना होता है। खेत में सिंपली हल जोत कर उसे सीधा बीज नहीं लगाना होता। खेत को मतलब हल जोतते समय काफ़ी ज़्यादा ट्रीटमेंट करने पड़ते हैं। तो थोड़ा प्रैक्टिकली करके दिखाऊंगी कि किस तरह से खेत को तैयार करना होता है। तो चलो स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को, और वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब अभी से कर देना और प्लीज़ वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर किया करो ताकि मेरी हिम्मत और बढ़ सके, मैं कई सारे और इंटरेस्टिंग और बेनिफिशियल टॉपिक्स आपके लिए लाती रहूँ। तो शुरू करते हैं।
आ जाता है पहला स्टेप, प्राकृतिक खेती में खेत को किस तरह से तैयार करना है, ये उसका पहला स्टेप है। तो ये क्या है, ये आप देख रहे होंगे, ये हैं उपले। नॉर्मली जो गोबर से बनाए जाते हैं वो आपने भी काफ़ी सारे बनाए होंगे और कई बार बनाए भी होंगे। तो आपने क्या करना है, पहले इनको बना लेना है अगर नहीं बनाए हैं तो। और अभी देख रहे होंगे कि अभी कनक गेहूं जो है वो लगी हुई है। तो गेहूं को हार्वेस्ट करने के बाद हम कौन सी फसल लगाएंगे या सब्जी जो भी लगाएंगे, तो आपने क्या करना है, उपले जो आपने बनाए होंगे फिर हल चलाना है एक बार खेत में, फिर उसके बाद इन उपलों को लेकर जाना है खेत में, फिर उन इनको क्या करना है, वहाँ जाकर जलाना है। क्योंकि ये जो होते हैं, मैंने काफ़ी बार आपके साथ ये डिस्कस किया है कि जो गोबर है, देसी गाय का गोबर, इसमें लाखों करोड़ों सूक्ष्म जीव पाए जाते हैं। जब आप इनको अपने खेत में जाकर जलाओगे तो इसके जो गुड बैक्टीरियाज हैं वो आपकी खेत की पूरी मिट्टी में फैल जाएंगे और वो बैड बैक्टीरियाज जो कि आपने केमिकल के साथ क्रिएट कर दिए थे अपने खेत में, केमिकल को डाल डाल कर क्रिएट कर दिए थे अपने खेत में, वो सारे मर जाएंगे।
तो ये काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी स्टेप है। सबसे पहला स्टेप यही आ जाता है कि आपने उपले लेने हैं और उनको हर एक खेत में जलाना है अपने और अच्छे से वहाँ धुआँ क्रिएट करना है इसका, ताकि जो बैड बैक्टीरियाज है वो सारे मर जाए। तो ये हो गया पहला स्टेप। अब दूसरा स्टेप क्या आ जाता है, बाद अब हमने खेत के जो बैड बैक्टीरियाज हैं उनको मार दिया है और गुड बैक्टीरियाज थोड़ी बहुत मात्रा में पैदा हो चुके हैं हमारी मिट्टी में। अब दूसरा स्टेप हमारा आएगा कि हमने क्या करना है, ये आप जानते होंगे ये क्या है, घन जीवामृत। जब आप बुआई करते हो, जैसे अभी हमने मक्की लगानी है या कोई भी सब्जी का बीज लगाना है, तो साथ में हमने पहले क्या करना है, हल जोतते समय ही जब ट्रैक्टर चलाते हैं तो जब हल जोतते हैं इस प्रकार से, तो आपने पीछे से ये फेंकते चलना है ताकि जो घन जीवामृत है वो पूरी मिट्टी में अच्छे से मिक्स हो जाए। ये देखिए कितना अच्छे से ये बुरबुरा बन गया है। जब ये मिक्स हो जाता है तो इससे क्या होगा कि मिट्टी के जो सूक्ष्म जीव हैं जो केमिकल की वजह से बिल्कुल अंदर चले गए थे, जब ये पड़ेगा आपकी मिट्टी पर तो अब क्या होगा, जो सूक्ष्म जीव आपकी मिट्टी के अंदर चले गए थे वो बाहर निकल कर आएंगे और इसे खाना शुरू कर देंगे। जब वो खाएंगे तो मिट्टी में कुछ हलचल होगी, प्रक्रिया होगी, जिससे आपकी मिट्टी उपजाऊ होगी और रोगों से लड़ने में भी आपकी मिट्टी को क्षमता मिलेगी। और जो बैड बैक्टीरियाज, जो बैड जो भी चीज़ें होती हैं, जैसे कोई कीट वगैरह, वो भी इन अच्छी, जब ये अच्छी प्रक्रियाएं होने लगी आपके खेत में, तब वो भी चीज़ें भाग जाती हैं और आपका खेत जो है वो रोगमुक्त होने लगता है, आपकी खेत की मिट्टी रोगमुक्त होने लगती है। तो ये हो गया दूसरा स्टेप। स्टेप प्राकृतिक खेती के लिए खेत को तैयार करने के लिए ये आ जाता है कि आपने क्या करने हैं, बेड्स तैयार करने हैं। इस प्रकार से ये देखिए हमने यहाँ पर बीच में नाली बनाई है और फिर नाली में किया हुआ है आच्छादन, इसे आच्छादन कहते हैं, जो कि सूखे पत्तों से भी आप कर सकते हो। मैंने यहाँ पे धान का जो वेस्ट मटेरियल मतलब, मतलब कि जो पराली होती है उससे किया है और यहाँ पर बेड्स तैयार किए हैं और बेड्स पे ही आपने फसल लगानी है। जैसे मैंने यहाँ पर भिंडी लगाई है और साथ में क्या लगानी है, नाइट्रोजन फसल, जो कि यहाँ पर हमने सेमफली लगाई हुई है। ये जो नाइट्रोजन फसल होती है ये यूरिया का काम करती है, ये नाइट्रोजन देती रहेगी और इसी से ही इनकी ग्रोथ ज़्यादा अच्छी होगी। देखिए यहाँ पर ये नाइट्रोजन फसल जो है ये इसके बिल्कुल पास में है, तो इसकी ग्रोथ इन सभी से बेटर लग रही है। आपको रिजल्ट भी मिल रहा है ना साथ साथ में, देखिए आपके सामने ये चीज़ इससे भी बेटर है और इससे बेटर है, इससे बेटर है, इनकी ग्रोथ इन सबसे ज़्यादा है। तो ये काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी होती हैं चीज़ें। अगर हम इन छोटी-छोटी बातों का ध्यान रखेंगे तो हमारी फसल की ग्रोथ और हमारी फसल भी निरोगी रहेगी और हमें अच्छी पैदावार भी मिलेगी। तो हम, आपने भी क्या करना है, हमेशा बेड्स पर ही लगानी है। बेड्स के काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट होते हैं, वो मैंने अलग से वीडियो भी बनाया, आप वो भी देख सकते हो। और आच्छादन का क्या बेनिफिट होगा कि जब आप पानी दोगे, आपने बेड पर कभी भी पानी नहीं देना है, आपने इन नालियों में ही पानी देना है। फिर क्या करना है, जब आप आच्छादन इस पर इस तरह से होगा तो डायरेक्ट सनलाइट नहीं गिरेगी। अगर वो नहीं गिरेगी तो देखो नमी किस तरह से अभी भी हमारे इस नाली में बरकरार है, जो कि इस बेड को नमी देता रहेगा। क्योंकि हमारे जो पौधे होते हैं, पौधे की जड़ जो होती है उसे कभी भी ज़्यादा पानी की ज़रूरत नहीं होती है, उसे सिर्फ नमी की ज़रूरत होती है, जो कि इसे अभी भरपूर मिल रही है नमी, और उसी की वजह से इतनी हेल्दी फसल जो है हमारी सब्जियां तैयार हो रही हैं। तो ये हो गया तीसरा स्टेप। स्टेप हमारा ये आ जाता है कि हम जब रासायनिक खेती करते हैं तब हम नॉर्मली बीज को लगा देते हैं, कि मैंने आपको कहा था ना, बट प्राकृतिक खेती में ऐसा नहीं होता। आपको क्या करना पड़ता है, इसके लिए बीज अमृत तैयार करना पड़ता है। तो बीज अमृत देखिए ये हमने तैयार करके रखा हुआ है। तो आपने क्या करना होता है, जो भी आपके बीज होंगे, जैसे आपने कनक लगानी है या मक्की लगानी है अभी, तो मक्की को पहले नीचे फैला लेना है बोरे पर अच्छे तरीके से, फिर इसका छिड़काव कर देना है। और अच्छे तरीके से छिड़काव करने पर मतलब हर एक बीज जो है मक्की का वो इससे डिप होना चाहिए, मतलब भरपूर मात्रा में इसके साथ मक्की के साथ ये बीजामृत जो है वो लग जाना चाहिए। तो फिर क्या करना है, फिर आपने उसे सीधा उठाकर फिर खेत में जाकर लगा नहीं देना है, उसे सूखने देना है, छाया में ही अच्छे से उसे सुखाना है। फिर उसके बाद आपने जो बेड बनाए होंगे उस पर उसे लगा देना है और साथ में आपने क्या करना है, नाइट्रोजन फसल भी लगानी है। तो बीजामृत भी काफ़ी ज़रूरी स्टेप है हमारी प्राकृतिक खेती का, क्योंकि इससे क्या होता है कि जो आपका बीज निकल निकलेगा, क्योंकि स्टार्टिंग में बीज के पास इतनी क्षमता नहीं होती कि वो रोगों से लड़ सके। जब आप बीज अमृत से डिप करके लगाओगे तो रोगों से लड़ने की क्षमता भी ये देगा और एक एक बीज आपका उग के आएगा। जैसे कि आपने, आपको मैंने काफ़ी सारे रिजल्ट्स भी दिखाए हैं कि ये जो अभी आपने देखा ना बंजर भूमि वाला बेड, तो यहाँ पर बिल्कुल बंजर भूमि थी और मैंने सारे बीज इसी में डिप करके लगाए थे, क्योंकि मुझे इतना यकीन नहीं था कि वो निकल आएंगे। तो आपको यकीन हो गया अब कि वो सारे बीज जो है जितने भी थे मैंने इसी में डिप करके लगाए थे और सारे के सारे उग के आए हैं और बिल्कुल निरोगी हैं और आगे भी मैं इसकी पूरी केयर कर रही हूँ। तो यहाँ पर इसे बीज को निरोगी बनाने के लिए बीज अमृत का काफ़ी बड़ा रोल होता है, जो कि करना ही पड़ेगा आपको भी। तो ये आ गया हमारा फोर्थ स्टेप, हमारे कंप्लीट हो चुके हैं। फिफ्थ स्टेप आपका आ जाता है ये। तो ये क्या है, ये है हमारा जीवामृत। तो जीवामृत का क्या रोल होता है, अब आपने बीजामृत सब कुछ कर दिया है, अब आपका पौधा निकल आया है, आपने अब क्या करना है,
अब आपको ग्रोथ चाहिए अपने पौधे की अच्छी और उसमें कोई रोग ना लगे, ये सब चीज़ें ना हो और ग्रोथ भी अच्छी चाहिए आपको, तो आपने क्या करना है, ये प्रयोग करना है। इसका नाम है जीवामृत। और जीवामृत में हमेशा आपने खट्टी लस्सी का प्रयोग करना है ताकि जो रोग है वो आपकी फसल को ना लगे और इससे क्या होती रहती है, ग्रोथ बढ़ती रहती है पौधे की और वो निरोगी भी रहेगा। तो जीवामृत जब तक आप फसल हार्वेस्ट नहीं कर लेते, जीवामृत का महीने में तीन बार प्रयोग ज़रूर करना है।
करती हूँ कि आप सबको समझ आ गया होगा कि प्राकृतिक खेती को अपनाने के लिए किन किन स्टेप्स को फॉलो करना पड़ेगा और बिल्कुल निरोगी फसल आपकी तैयार होगी और बिल्कुल ज़ीरो बजट में आपकी ये खेती होगी, आपका इसमें कोई खर्च नहीं आएगा और क्या होगा, आपकी पैदावार भी अच्छी होगी। और जब आप फसल को आगे हार्वेस्ट करके सेल करोगे तो उसके दो गुने दाम मिलेंगे आपको, क्योंकि ये बिल्कुल जहर मुक्त फसल होगी आपकी और आपको भी ये बीमारियों से मुक्त कर देगी। तो कृपया करके प्राकृतिक खेती को ज़्यादा से ज़्यादा अपनाएं और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि जो बाकी किसान हैं हमारे वो भी इस चीज़ का फ़ायदा ले सकें। और यही था आज का हमारा व्लॉग, जिसमें कि मैंने इन फाइव स्टेप्स को आपको समझाया अच्छे तरीके से। अपनी तर, अपनी तरफ से मैं तो मैंने बिल्कुल अच्छे तरीके से समझाया, पता नहीं आपको समझ आया कि नहीं। अगर नहीं आया होगा तो एक बार फिर से वीडियो को फुल वॉच कर ले, शायद फिर आपको समझ आ जाए। आज के लिए बस इतना ही काफ़ी है। मिलते हैं कल एक और नए व्लॉग के साथ।